Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे आज मैंने उसे खरी खोटी सुनाई, वो उसे खरी खोटी सुना रहा है, घर जाकर मैं उसे खरी खोटी सुनाऊंगी, उसने तुम्हें खरी खोटी सुना के सही किया। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम किसी को खरी खोटी सुनाने के बारे में बात करते हैं, इनको english में बोलने के लिए हम गिव समवन एन ईयरफुल इस फ्रेज का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है किसी को खरी खोटी सुनाना या किसी को खरी खरी सुनाना। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद गिव आता है, इसके बाद नाउन या प्रोनाउन में से कोई एक आता है। अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो नाउन आएगा और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो प्रोनाउन आएगा, जैसे कि me, you, him, her, us, them. इसके बाद एन ईयरफुल आता है और लास्ट में अदर वर्ड्स आते हैं अगर बचते हैं तो। इसमें जो ये गिव है ये as a main verb use होता है, जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि गिव्स, गेव, गिवन, गिविंग। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। आज मैंने उसे खरी खोटी सुनाई या आज मैंने उसे खरी खरी सुनाई। I gave him an earful today. I gave him an earful today. वो उसे खरी खोटी सुना रहा है। He is giving her an earful. He is giving her an earful. घर जाकर मैं उसे खरी खोटी सुनाऊंगी। I will give him an earful when I reach home. या फिर I will give him an earful after I reach home. तुम्हें उसे खरी खोटी नहीं सुनानी चाहिए थी। You shouldn't have given him an earful. You shouldn't have given him an earful. उसने तुम्हें खरी खोटी सुनाकर सही किया। He did right by giving you an earful. He did right by giving you an earful. मुझे खरी खोटी क्यों सुना रहे हो? Why are you giving me an earful? Why are you giving me an earful? क्या उसने तुमको खरी खोटी सुनाई? Did she give you an earful? Did she give you an earful? तुम हर वक्त मुझे खरी खोटी सुनाते हो। You give me an earful all the time. You give me an earful all the time. उसे खरी खोटी सुनाने का कोई फ़ायदा नहीं है। It's no use to give him an earful. It's no use to give him an earful. मेरा उसे खरी खोटी सुनाने का मन कर रहा है। I feel like giving her an earful. I feel like giving her an earful. अब एक सेंटेंस आपके लिए, उसे खरी खोटी मत सुनाओ। इसको हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नई वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।